Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, Luo Zhang का साथी बोल रहा होता है और जब सभी मतलब कल्टीवेट करते हैं ट्रू मीनिंग को तो वो आपस में अटैक करते हैं एक दूसरे के ऊपर, उसे हम ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड फाइट भी बोलते हैं। Luo Zhang बोलता है ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड फाइट। तो एपिसोड नंबर 591 की स्टार्टिंग होती है। वो जो इंसान होता है वो बोलता है कि जो ट्रू मीनिंग कॉम्प्रिहेंड करने से, मतलब अगर इल्यूजन स्वॉर्ड को कॉम्प्रिहेंड करते हैं तो वो शेप ले लेता है। ब्रदर Luo Zhang वहाँ पे देखो लोफ्टी स्वॉर्ड के सरफेस के ऊपर। Luo Zhang बोलते हैं जो ग्रीन थ्रेड्स हैं इन्होंने एक स्वॉर्ड शेप्ड पैटर्न बना दिया है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? वो इंसान बोलता है कि ये रिप्रेजेंट करता है कि कितना तुमने कॉम्प्रिहेंड कर लिया ट्रू मीनिंग को। मेरी तरफ देखो, ये हाथ के साइज का है, मैं 200 से 300 वर्ड्स को रिसाइट कर सकता था तो ये इतना बड़ा है। Luo Zhang तुम अभी अभी तुमने कल्टीवेट करना स्टार्ट किया है true meaning of eternal sword को, इसीलिए तुम्हारा जो है वो मेरे मतलब थंब के साइज का है। Luo Zhang बोलता है ये तो इंटरेस्टिंग है। वो इंसान बोल रहा होता है और जो ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड फाइट है वो इन पैटर्न्स को यूज करके की जाती है, इनसे लोग आपस में फाइट करते हैं। वहां पे देखो ये ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, दो स्वॉर्ड्स आपस में टकरा रही होती हैं। वो इंसान बोल रहा होता है ये क्यूई और यू बाई चेंग है, ये आपस में फाइट कर रहे हैं। इनकी जो ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड फाइट है वो सबसे ज्यादा आई कैचिंग होती है इस स्वॉर्ड ऑब्जर्वेशन इवेंट में। हमें बरीड स्वॉर्ड पैलेस का क्यूई दिखाई देता है। वैसे बोल रहा होता है कि जो स्कारलेट फायर होती है, मतलब फायर एम्परर होता है, वो अपने रिवेंज के लिए फाइव एलिमेंट्स के साथ वापस आता है। वो अपनी फैमिली को दूर से प्रोटेक्ट करेगा और कभी भी कॉमन पीपल को डिस्ट्रॉय नहीं करेगा। मतलब एक तरीके से वो ट्रांसलेशन ही पढ़ रहे होते हैं। दूसरा भी ऐसे कुछ पढ़ रहा होता है ट्रांसलेशन ही, वो डीमन स्वॉर्ड पैलेस का यू बाई चैंग होता है। वो इंसान बोल रहा होता है क्यूई और यू बाई चैंग दोनों बेस्ट डिसिपल्स हैं अपने अपने पैलेस के, ये दोनों मेजर फैमिली से बिलोंग करते हैं। और जब भी स्वॉर्ड ऑब्जर्वेशन इवेंट होता है ये फाइट करते करते हैं, इनकी कभी आपस में नहीं बनती, ये एक दूसरे को इक्वल समझते ही नहीं है। मैं तो किस्मत दिख रहा मैं कभी इस लेवल पे पहुंच नहीं पाऊंगा। Luo Zhang बोलता सब कुछ ठीक है ब्रदर सियुआन, हाँ बस टाइम लगेगा थोड़ा सा, अगर हम आगे बढ़ते रहेंगे एक एक स्टेप लेके तो इवेंचुअली मतलब हम पहुंच जाएंगे उन तक। इंसान बोल रहा होता है वेल सियुआन कि ठीक है चलो रिसाइट करना स्टार्ट करते हैं। Luo Zhang बुक को ओपन कर लेता है और सोच रहा होता है चलो मैं भी ट्राई करता हूँ और देखता हूँ कि जो स्वॉर्ड ऑब्जर्वेशन इससे क्या मतलब फ़र्क पड़ता है ट्रांसलेशन के ऊपर और ट्रू मीनिंग की कॉम्प्रिहेंशन के ऊपर। बाकी सभी जो होते हैं मास्टर्स वो भी देख रहे होते हैं। हमें मास्टर दिखाई देती है अपर स्वॉर्ड पैलेस की, वो बोल रही होती है कि जो ग्रुप है डिसिपल्स का वो ऑलमोस्ट उन्होंने स्टार्ट किया था सेम टाइम पे, पर जो क्यूई और यू बाई चेंग है उन्होंने सभी को पीछे छोड़ दिया और बाकी डिसिपल्स मेरे को लग रहा है उनका कोई चांस ही नहीं होगा कैचअप करने के लिए। ये बुरी बात है कि इनको मैंने अपने पैलेस में नहीं डाला। हमें फ्रोशियस स्वॉर्ड पैलेस के मास्टर का सीन दिखाई देता है। वो बोल रहा होता है वेल ज़्यादा तुम ऐसे रिग्रेट मत करो, चिंता मत करो, जो तुम्हारे पैलेस के डिसिपल्स हैं वो भी ज़रा भी बुरे नहीं है। पर इन बातों को छोड़ो, कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस को क्यों है, मतलब क्या हुआ है आज, इतने ज़्यादा लोग क्यों हैं और क्यों शंगशुई भी नहीं आया आज फिर से जैसा होता था। स्वॉर्ड पैलेस की मास्टर बोलती है कि वो आएगा क्यों, जो डिसिपल्स है कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस के वो ज़रा भी स्पेशल नहीं है, वो, वो जो है वो कभी भी काउंसिल ऑफ एल्डर से बाहर नहीं निकल पाएगा अपनी ऐसी ज़िंदगी में। तभी स्वॉर्ड पैलेस की मास्टर ऊपर देखती है और सोचती है क्यू शंगशु आया है और इसके साथ क्यू जियो गोंग है। बाकी सभी क्यू जियो गोंग को ग्रीट करते हैं। वेल हम इसे हान्यान ही बोलेंगे, वो ज़्यादा नाम आसान है। स्वॉर्ड पैलेस की मास्टर बोल रही होती है, मैं ये सोच रही हूँ कि हान्यान के नेगोशिएशंस कैसे चले हुए हैं एल्डर की के साथ। हान्यान बोलते कुछ खास नहीं चले हुए हैं। तभी एक इंसान हान्यान की तरफ देख के सोच रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि हान्यान का मूड अच्छा नहीं है। हाँ और वेल ऐसा होना ही था। ऐसा बोला जाता था कि जो डाउ स्वॉर्ड पैलेस उन्होंने एक एग्रीमेंट बनाया हुआ था कि अगर जो फॉर्मर पैलेस मास्टर क्यू बाओलान की टॉम फाइंड हो जाएगी तो जो पैलेस मास्टर होगा वो दोबारा री इलेक्ट होगा। पर इतने ज़्यादा सालों में जो करंट एक्टिंग पैलेस मास्टर है उन्होंने ऑलरेडी अपनी पोजीशंस बना के रखी हुई है, तो वो कैसे री इलेक्शन को मानेगा। जो डाउ स्वॉर्ड पैलेस है वो इंटरनली दो फैक्शंस में डिवाइड किया जाता है और तीन ग्रेट एल्डर्स हैं उनमें दो इलेक्शन को मना कर रहे हैं। इससे पैलेस में बहुत गलत सिचुएशन चली हुई है। हमें बरिल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर दिखाई देता है यू बाइलाई। वो बोल रहा होता है हाँ नैन पे कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस के नए डिसिपल्स को देखने के लिए आई है। ये ऑर्डिनरी गॉड्स हैं और हेवन प्रोविंस के इंसान हैं, इनमें ऐसा क्या खास है देखने के लिए? इनका कोई बैकग्राउंड नहीं है टैलेंट का, इनके ऊपर तो वेल रिसोर्सेज खर्च करना तो वेस्ट ही होगा। जो डीमन स्वॉर्ड पैलेस की मास्टर होती है वो बोल रही होती है हंसते हुए, जो कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस है वो हमेशा एक डस्टबिन ही था जिसमें कचरा डाला जाता था। इतने ज़्यादा साल वेस्ट हो गए, अब क्या होगा, और ज़्यादा होंगे वेस्ट। कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर हंसता और बोलता है कि तुम्हारा जो डीमन स्वॉर्ड पैलेस है और बरिल स्वॉर्ड पैलेस है उनके अपने अपने यूनिक एडवांटेजेस हैं, तुम्हें ज़्यादा रिसोर्सेज मिलते हैं, फिर भी तुम तुम्हारे जो डिसिपल्स जो तुम कल्टीवेट करते हो वो कम और कम होते जा रहे हैं। पास्ट के 200 ईयर्स में जो भी प्रमोट हुए हैं हेवन गैदरिंग प्रोटेक्टर में वो सब यूजलेस लोग हैं, और तुम अभी भी तुम्हारे पास हिम्मत है मेरे कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस को क्रिटिसाइज करने की। और बताओ मुझे पास्ट के कुछ हंड्रेड ईयर्स में क्या तुम्हारा कोई डिसिपल गया भी सुप्रीम वन हेवनली पैलेस में, और तुम्हारे कोई मतलब डिसिपल्स हुए भी प्रमोट सुप्रीम वन प्रोटेक्टर में? एक भी नहीं हुआ है। तुम्हारा क्या राइट है इतना प्राउड होने का? बरिल स्वॉर्ड पैलेस मास्टर जो होता है वो कुछ बोल नहीं पा रहा होता है। कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है कि क्या क्या बोलना चाहते हो तुम, तुम बताओ मुझे, तुम कैसे जीनियस इसको सिखा सकते हो अगर तुम इतने ज्यादा कमजोर होगे खुद ब खुद ही? क्या मजाक कर रहे हो तुम? अगर तुम कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस को मतलब गलत नजर से देख रहे हो या फिर कुछ गलत बोलना चाहते हो तो ऐसा क्यों नहीं करते कि मेरे साथ आके फाइट करो पहले, पहले ज्यादा पावरफुल है। बरिल स्वॉर्ड पैलेस का जो मास्टर होता है वो थोड़ा सा गुस्सा होता है पर कुछ नहीं बोल रहा होता। तभी एक और इंसान वहां पे आता है और बोलता है क्यू शैंगशुई, ये प्लेस स्वॉर्ड को ऑब्जर्व करने के लिए है, अपने वर्ड्स को ध्यान से बोलो और एक्शंस को भी, ऐसे बहस मत। क्यू शैंगशुई बोलता है मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता है इनसे और मैं रुकूंगा भी नहीं ऐसा करने से। वो ऊपर की तरफ देख के बोल रहा होता है कि डिस्पल्स जो तुमने ट्रेन किए हैं वो वर्दी हैं जीनियस इसके टाइटल कहलाने के लायक। वो हंस रहा होता है। बरिल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है क्या तुम्हारी टोन से तो ऐसा लग रहा है कि जो कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस है वो लकी हो गया और उन्होंने जीनियस को फाइंड कर लिया छोटे से हेवन प्रोविंस में। क्यू शैंगशुई बोल रहा होता है कि ये पर्सन मेरे से भी टैलेंटेड होगा। ये सुन के सभी मास्टर्स हैरान हो जाते हैं और वो ग्रीन वाला भी हैरान हो जाता है। बरिल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर सोच रहा होता है जो टैलेंट होता है डाउ स्वॉर्ड पैलेस का मतलब डिसिपल्स का वो आठ ग्रेड में डिवाइड किया जाता है। जो डिसिपल्स जिनके पास सिक्स ग्रेड टैलेंट है वो सुप्रीम वन हेवनली पैलेस में सिलेक्ट किए जाते हैं। क्यू शैंगशुई का टैलेंट उस टाइम पे सिक्स ग्रेड का था।
ये सिर्फ एक स्टेप पीछे था सुप्रीम वन प्रोटेक्टर बनने के लिए। कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस में ऐसा डिसिपल है जिसके पास इससे ज्यादा टैलेंट है। बरिल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है कि मैं यही सोच रहा हूँ कि ब्रदर शंगशुई किसके बारे में बात कर रहे हैं। शंगशुई बोलते तुम्हें पता लग जाएगा जब तुम उसे देखोगे। फिर हमें दोबारा लूजेंग दिखाई देता है। लूजेंग ऐसे पढ़ रहा होता है और सोच रहा होता है कि जिस मोमेंट से मैंने स्टार्ट किया है वर्ड्स को रिसाइट करना इन ट्रांसलेशन की, एक अजीब सी फीलिंग मेरे माइंड में जा रही है। ऐसा लग रहा है मुझे कि जो मेरी कॉन्शियसनेस है, मतलब मेरा जो दिमाग है वो स्वॉर्ड शेप पैटर्न के साथ मिक्स हो रहा है और जैसे जैसे मैं रिसाइट करना कंटिन्यू कर रहा हूँ, जो लॉफ्टी स्वॉर्ड है वो भी रिस्पॉन्ड कर रही है मेरे true meaning of eternal sword के साथ और वो मेरे सोल के साथ मिक्स हो रहा है एक तरीके से। और अब ऐसा लग रहा है मुझे कि कोई मेरे को गाइड कर रहा है ट्रू मीनिंग ऑफ डाओ को कॉम्प्रिहेंड करने के लिए। इससे जो रिसाइटेशन है वो और ज़्यादा स्मूथ बनती जा रही है। बरेल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है ये पर्सन तुम इसकी बात कर रहे हो? शैंगशुई बोलता है हाँ, उसकी स्वॉर्ड शायद बड़ी हो जाती है। बरेल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है हंसते हुए कि हाँ ये रेयर है, ये फाइव से सिक्स हंड्रेड वर्ड्स पहली टाइम ही मतलब इटर्नल स्वॉर्ड को प्रैक्टिस करके कर पा रहा है, पर हमारे पास काफी ज्यादा डिसिपल्स हैं ऐसे बरेल स्वॉर्ड में जो ऐसा कर सकते हैं। तुम क्या बात कर रहे थे इसके बारे में? दूसरी स्वॉर्ड मतलब जो दूसरी मास्टर होती है वो बोलती है कि मेंशन मत करो ऐसा, मेरे अपर स्वॉर्ड पैलेस में भी दस से ज्यादा हैं जो ऐसा कर सकते हैं। ये नॉर्मल है क्योंकि कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस हमेशा कचरा इकट्ठा करते थे, तो अब थोड़ा सा अच्छा आ गया तो नेचुरली ये इंसान इसे ट्रेजर की तरह ही मान के चलेगा। शैंगसुई सोच रहा होता है कि तुम्हारे पास जरा भी कुछ भी आइडिया नहीं है इसके पोटेंशियल के बारे में। मेरे ओपिनियन में लूजेंग की जो फर्स्ट ट्रेनिंग है वो यहाँ पे खत्म नहीं होगी। फिर कुछ टाइम के बाद हमें लूजेंग द्वारा दिखाई देता है। लूजेंग ऐसे पढ़ ही रहा होता है। जो ब्रोकन स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर होता है वो आगे की तरफ देखता है और बोलता है कि one thousand words. Burial sword palace का मास्टर बोल रहा होता है कि वन थाउजेंड वर्ड्स कुछ ही टाइम में, ये तो जरा भी बुरा नहीं है। हमारे ब्रोकन स्वॉर्ड पैलेस में भी इतना बुरा नहीं माना जाता था इसे, मतलब उसके पिछले वाले मास्टर की बात कर रहा था। पर हमारे बरियल स्वॉर्ड पैलेस की बात करें तो ये अभी भी ऑर्डिनरी है। ब्रोकन स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है पर जिस स्पीड से ये बच्चा रिसाइट कर रहा है ये एक्सेलेरेट कर रही है चीज, मतलब ये इंक्रीज करता जा रहा है अपनी रिसाइटेशन को, पढ़ने को। फिर दोबारा हमें कुछ टाइम के बाद का सीन दिखाया जाता है, लूजेंग पढ़ता ही जा रहा होता है। बरियल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है, मतलब ब्रोकन स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर, कि टू थाउजेंड वर्ड्स और सिर्फ कुछ ही टाइम लगा इसे इनको रिसाइट करने के लिए। जो भी इंसान दो हज़ार वर्ड्स को पहली बार स्वॉर्ड ऑब्जर्विंग के टाइम पे कर पाता है उसे थर्ड ग्रेड टैलेंट माना जाता है। बरियल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है तो जो थर्ड ग्रेड टैलेंट होता है वो इतना अच्छा नहीं है, मतलब जैसा मेरा स्टूडेंट है क्यूई, पर फिर भी ये चीज़ रेयर है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि इस तरह का पर्सन हेवन प्रोविंस में पैदा होगा। क्यूशेंग बोल रहा होता है अभी भी मत बोलो कुछ भी, मैंने तुम्हें बोल दिया ना ऑलरेडी कि इस इंसान का टैलेंट मेरे से जरा भी बेकार नहीं है। बरियल स्वॉर्ड पैलेस का मास्टर बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो। जो क्यूई है मेरा स्टूडेंट उसने फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड वर्ड्स कुछ ही टाइम पे पढ़ दिए थे। क्यूशेंग बोल रहा होता है वेट करो, देखो तुम्हें लग जाएगा पता टाइम के साथ ही क्या कर पाएगा लूजेंग और क्या नहीं। लूजेंग ऐसे सोच रहा होता है कि ऑलरेडी थ्री थाउजेंड वर्ड्स हो गए हैं, मुझे पता नहीं कि ये इसलिए ऐसा कर पा रहा हूँ मैं क्योंकि ये मेरे लिए सुटेबल है true meaning of eternal sword को कल्टीवेट करना, या फिर लॉफ्टी स्वॉर्ड की वजह से हो रहा है ये। जिस स्पीड से अब मैं कॉम्प्रिहेंड कर पा रहा हूँ true meaning of eternal sword को, वो वो ट्रू मीनिंग ऑफ नेचर को भी एक्सीड कर चुका है, मतलब उससे ज़्यादा फास्ट तरीके से हो रहा है। चलो ज़्यादा नहीं सोचता और मैं रिसाइट करता रहता हूँ। वो ऐसे पढ़ ही रहा होता है, हुआंग देखता है लूजेंग की तरफ, वो सोच रहा होता है क्या लूजेंग की जो रिसाइटेशन है वो और ज़्यादा लाउड बनती जा रही है। फिर वो हैरानी से आगे की तरफ देखता है और बोलता है क्या, क्या ये क्या है, लूजेंग की स्वॉर्ड तो ऑलरेडी आधे इंसान जितनी हो गई है। जो शैन्यान होता है वो सोच रहा होता है लूजेंग सच्ची मुच्ची कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस से बिलोंग करता ही नहीं है। जो लूजेंग के बाकी साथी होते हैं मतलब कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस के, एक बोल रहे होते हैं कैसे पॉसिबल है, इस तरह का टैलेंट कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस में कैसे हो सकता है। दूसरा बोल रहा होता है कि जो स्वॉर्ड पैटर्न है वो इतनी बड़ी हाइट तक पहुंच गया है, ये ऑलरेडी इसने थाउजेंड वर्ड्स तो पढ़ ही दिए होंगे। इंसान बोलता है दूसरा नहीं, हम इस बच्चे को मतलब बाकी बोल रहे होते हैं शायद ये कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस के नहीं है। वो बोल रहे होते हैं नहीं हम ऐसा नहीं कर सकते, मतलब करने दे सकते इस बच्चे को जो कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस का है इसे हम अपने आप को सरपास नहीं करने दे सकते, जल्दी ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड को इनिशिएट करो फाइट करने के लिए इसके साथ। बाकी सभी लूजेंग की तरफ अटैक करने लग पड़े होते हैं। एक बोल रहा होता है इसे स्लो करो, दूसरा बोलता है कि इस इंसान को क्रश करो जो कि कंसंट्रेटेड स्वॉर्ड पैलेस का है। तीसरा बोल रहा होता है अगर तुम कल्टीवेट करना चाहते हो तो पहले हमसे फाइट करने पड़ेगी तुम्हें। काफी ज्यादा स्वॉर्ड्स लूजेंग की स्वॉर्ड की तरफ टकरा रही होती हैं। तभी लूजेंग कुछ वेव टाइप रिलीज करता है एनर्जी की और सभी स्वॉर्ड्स उड़ जाती हैं। एक इंसान बोल रहा होता है इस बच्चे का true meaning aura break through हो चुका है। जो बाकी होते हैं इंसान वो ऐसे अपने सर को पकड़ के चला रहे होते हैं, उनको दर्द हो रही होती है, वेल शायद जो अटैक करने गए होते हैं आगे की तरफ। सो गाइस ये एपिसोड इतना था। अगर आपको नेक्स्ट एपिसोड देखना है तो stay tuned, leave a like and comment अगर आपको ठीक लगा होगा तो। तब।